Hey all right and welcome to all in today's the Hindu news discussion. Now daily के बेसिस पर कंप्लीट न्यूज़पेपर एनालिसिस करते हैं, हर एक पर्टिकुलर न्यूज़ को बताते हैं कैसे UPSC प्रीलिम्स और मेंस में ये पूछी जा सकती है। Monday to Friday answer writing की जाती है। सबसे पहले ओवरऑल सेक्शन रहता है, पूरे न्यूज़पेपर में जो भी हेडलाइंस आई हुई हैं उसका एक ओवरव्यू ले लेना। एमएसपी को बढ़ा दिया गया है सेंटर की तरफ से, तो इस पर डिस्कस करेंगे एमएसपी किसके द्वारा डिसाइड की जाती है, कौन रिकमेंड करता है। तमिलनाडु की असेंबली ने सीएए जो किया है सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, उसको रिपील करने की बात की गई है। आर्टिकल 131 इससे रिलेटेड क्या है, इसको डिस्कस करेंगे, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। झारखंड भी एक स्टेट बन चुका है जहाँ पर लोकल्स के लिए वो रिजर्वेशन तय कर रहा है। इसके साथ साथ कौन से राज्य हैं वो डिस्कस करेंगे। लिटरेसी डे सेलिब्रेट किया गया, भारतमाला प्रोजेक्ट क्या है, फिर आएगा एडिटोरियल, सभी एडिटोरियल्स को डिस्कस करेंगे। ग्रीन हाइड्रोजन पर आज आंसर राइटिंग हम करेंगे। कल आ, उससे पहले भी राजा राम मोहन रॉय पर हमने डिस्कस किया गया था, ठीक है। आ, सभी आंसर राइटिंग आपको फ्री में मिल जाएंगी। डिडक्टिंग फ्रेजाइल एक्स सिंड्रोम ये क्या है, ऑटिज्म क्या है, ऑटिज्म के लिए क्या सरकार कुछ कर रही है, इसको हम डिस्कस करेंगे। नागा क्राइसिस क्या है, इसको डिस्कस करेंगे। सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम सिस्टम के बारे में डिस्कस करेंगे। उन्होंने अभी परमानेंट जजेस का नाम अप्रूव कर दिया है। कॉलेजियम सिस्टम में कौन कौन होते हैं इसको डिस्कस करेंगे। भवानीपुर सीट पर अभी पॉलिटिकल कैंपेन चल रही है ममता बनर्जी की। देखिए हार जाएंगे तो सीएम नहीं बन पाएंगे, जीत जाएंगे तो सीएम बन जाएंगे, राइट। आसाम गवर्नमेंट ने इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी लाई है UPSC मेंस के लिए। इंडिया ऑस्ट्रेलिया की two plus two dialogue meeting होने वाली है, ये पुरानी पिक हैं, राइट। तालिबान वर्ल्ड लेवल के बारे में डिस्कस करेंगे। 1999 की है जब नवाज शरीफ पाकिस्तान का जो पीएम थे, राइट। फिर पीएलआई स्कीम डिस्कस करेंगे, पीएलआई स्कीम है क्या, इन सब चीज़ को कंप्लीट डिस्कस करने वाले हैं। बट विदाउट मूविंग फर्दर, जैसा मैं हमेशा कहता हूं कि अगर UPSC की तैयारी कर रहे हो तो सिर्फ ऐसा नहीं कि करंट अफेयर UPSC प्रीलिम्स की करनी है, सबसे ज़्यादा फोकस आपको करना है अपने ऑप्शनल में, अपने UPSC मेंस में, क्योंकि आपकी जो मेरिट होती है उसी से बनती है। तो सर्च बॉक्स में at the rate P R publication search करना है। देखिए आपको क्या मिलेगा, बहुत सिंपल है। UPSC मेंस का जो क्वेश्चन होते हैं डेली के बेसिस पर आपको यहाँ मिल जाया करेंगे। जैसे कल का क्वेश्चन था कि बहुत सारे फार्मर रेनफेड एग्रीकल्चर पर डिपेंड करते हैं, तो जी एस थ्री का क्वेश्चन है। अब जो हमारे पेड यूजर आंसर राइटिंग करते हैं, जो मॉडल आंसर की तरह होता है, वो भी मैं आपको hand written paid answer writing यहाँ पर शेयर कर देता हूँ। हालांकि आप इससे ये तो समझ पाएंगे लिखना कैसे है, बट आपको एट द एंड खुद ही आंसर राइटिंग करनी पड़ेगी। अगर आप भी चाहते हैं हमारे साथ आंसर राइटिंग करें, कैसे आंसर राइटिंग करनी है, फ्रेशर के लिए सीखना या इनिशिएट ही कर रहे हैं, तो आप हमारा yearly plan ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर हम पूरी आपको मदद करेंगे डेट वाइज करंट नोट्स में, डेली आंसर राइटिंग कैसे करनी है, इनिशियल में सेशन भी लेते हैं, six to twelfth notes phone guidance आपको मिल जाती है। तीनों प्लान एक साथ लेना चाहते हैं तो नाइन नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आप अवेल कर सकते हैं हमारे तीनों प्लान, ईयरली, NCERT test series plan UPSC CSAT का वीडियो कोर्स लेना बहुत सिंपल है, दिए गए नंबर पर google pay फ़ोन पे करना है, जो भी पेमेंट करेंगे उसकी स्क्रीनशॉट सेम नंबर पर व्हाट्सएप करनी है और हम आपको अपने टेलीग्राम प्राइवेट ग्रुप से ऐड कर लेंगे। नाउ स्टार्ट करते हैं सबसे पहले news, amid protest centre hikes MSP for rabi crops. देखिए अभी सरकार ने वेडनेसडे को क्या किया है, एमएसपी बढ़ा दिया गया है। यानी कि पिछले साल तक एक क्विंटल जो गेहूं का एक हज़ार नौ सौ पिछहत्तर रुपये, जब किसान जाएगा एक क्विंटल उसके पास गेहूं होगा, वो मंडी पे जाएगा, सरकार उसे कितनी देगी, एक हज़ार नौ सौ पिछहत्तर रुपये देती थी पिछले वर्ष तक। अब इस बार ज़्यादा जितना ज़्यादा प्रोटेस्ट हुआ है उस पर सरकार ने कहा है हम वीट पे अपकमिंग जो राबी सीजन है उस पर एक क्विंटल आपको कितने का देंगे, दो हज़ार पंद्रह रुपये का लेंगे आपसे। यानी कि किसान पहले जाता था अपने गेहूं बेचने तो उसको उन्नीस सौ पचहत्तर रुपये मिलते थे, अब कितने रुपए मिलेंगे, दो हज़ार पंद्रह रुपये मिलेंगे। उसके साथ साथ oil seed, pulses, mustard, sunflower, इसमें भी एमएसपी आठ परसेंट तक बढ़ा दी गई है, ताकि किसान सिर्फ ऐसा नहीं कि गेहूं के बारे में ही सोचे बल्कि दूसरे आ, जो क्रॉप्स हैं उसके बारे में भी सोचे, क्योंकि किसान को जब लगेगा हाँ इसमें भी अच्छा पैसा मिल रहा है तो वो क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन भी करेंगे। क्योंकि कभी-कभी होता ना ऐसी फसल होती हैं, जैसे हमने कल भी देखा था, बहुत सारी ऐसी फसल होती हैं जो रेन पर डिपेंड रहती हैं। तभी मैंने एक क्वेश्चन भी दिया था आ, कल के बेसिस पर, क्योंकि एमएसपी को आप बढ़ाए जाने की बात कर रहे हैं, बट अगर वो रेन फेड है, ऐसी क्रॉप्स उगानी चाहिए जिसको ज़्यादा पानी की ज़रूरत ना पड़े, ठीक है। तो इसलिए सरकार ने उस पर भी एमएसपी बढ़ा दी। करंटली एमएसपी तेईस क्रॉप्स के लिए है, छः क्रॉप्स हैं जो अपकमिंग राबी क्रॉप्स की हैं, विंटर क्रॉप्स की हैं। यूनियन कैबिनेट ने दस हज़ार करोड़ रुपए टेक्सटाइल के लिए भी इंसेंटिव दिया। अभी ये लास्ट पेज में भी आया है बिजनेस पेज के, उसको डिस्कस करेंगे। बट अभी हम इस पर्टिकुलर न्यूज़ से एक तो ये जानेंगे कि एमएसपी कौन डिसाइड करता है, रिकमेंड कौन करता है, और राबी और खरीफ क्रॉप क्या क्या है। Now commission for agriculture cost and prices CACP है क्या? अब देखिए सीएसीपी एक अटैच्ड ऑफिस है ministry of agriculture and farmer welfare के साथ, मतलब ये मिनिस्ट्री है उसके साथ अटैच्ड ऑफिस है। सीएसीपी सिंस 1985, इसका पहले पूरा नाम था एग्रीकल्चर प्राइसेस कमीशन था, बट इसको अभी सीएसीपी कर दिया गया है। जनरली इसका मेन एम यह है कि ये रिकमेंडेशन देता है कि एमएसपी कितनी होनी चाहिए, कितनी एमएसपी आएगी। MSP for agriculture products are fixed by government. देखिए रिकमेंडेशन देता है सीएसीपी, ये चीज़ याद रखना, प्रीलिम्स में हमेशा पूछा जाता है। और जो एमएसपी के लिए जो कितना एमएसपी देना चाहिए वो सरकार ही फिक्स करती है, ये चीज़ याद रखना, ठीक है।
कमीशन से रिकमेंडेशन ले लेगी, बट एट द एंड सरकार ही फिक्स करेगी कि कितनी एमएसपी देनी है। रिकमेंडेशन सीएसीपी से आएगी। जैसा अभी हमने न्यूज़पेपर में भी पढ़ा था, हाल में जो प्रेजेंटली टाइम है सीएसीपी ने तेईस कमोडिटीज़ के लिए एमएसपी को रिकमेंडेशन किया है। Paddy, wheat, maize, sorghum, pearl millet, barley, ragi, पांच पल्सेज भी हैं इसमें। तो ये हो गया हमारा एमएसपी के। सीएसीपी रिकमेंडेशन देती है, सरकार फिक्स करती है। करंटली तेईस क्रॉप्स में एमएसपी दी जाती है। राबी और खरीफ क्रॉप्स के बारे में जानते हैं। खरीफ क्रॉप्स और इसको मानसून क्रॉप भी कहते हैं। ये जनरली किस टाइम पर हार्वेस्ट की जाती है, कल्टीवेट की कब की जाती है, उगाई कब जाती है? रेनी सीजन में, मानसून सीजन में, मतलब अभी साउथ एशिया में, और अप्रैल में और अक्टूबर के बीच में इस एरिया में इसको जो है कल्टीवेट किया जाता है। Rabi crops, rabi harvest are agricultural crops sown in winter. इसको विंटर में उगाया जाता है, खरीफ क्रॉप्स को मानसून में उगाया जाता है। ठीक है। Arabic word spring which is used in Indian subcontinent, spring में उगाया जाता है। Overview of rabi and kharif crops. Rabi crops are harvested in spring season while it's sown in winter. Sorry for the pause, बीच में कॉल आ गया था। तो मैं बात कर रहा था राबी क्रॉप्स की। ठीक है, राबी क्रॉप्स काटी कब जाती है स्प्रिंग सीजन में, उगाई कब जाती है विंटर में। The rabi crops are sown around mid November, preferably after the monsoon. Kharif crops, अब मेजर राबी क्रॉप्स, अब ये इंपॉर्टेंट नहीं था जो मैंने बताया, ये कब है कब, ये मैंने ऑलरेडी बता चुका हूँ। ठीक है, कौन मानसून में उगाई जाती हैं, कौन विंटर में उगाई जाती हैं। पर मेजर राबी क्रॉप्स की अगर आप लिस्ट देखेंगे तो उसको याद करना पड़ेगा। Barley, banana, cabbage, gram, lady finger, capsicum, rapeseed, tomato, onion, mustard, grapefruit, potato, oat, mangoes, ये ये हैं खरीफ क्रॉप्स में। अगर मैं बात करूँ maize, sugar cane, bottle gourd, millets, rice, यहाँ पर राइस होता है खरीफ क्रॉप्स में, और राबी क्रॉप्स में क्या होगा, वीट होगा, राइट। नेक्स्ट आर्टिकल है सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट। पिछले वर्ष सरकार ने एक कानून लेके आए जिसे नागरिकता कानून बोला गया, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट। इसके चलते हुए हमारे जो पड़ोसी देश हैं, बांग्लादेश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, यहाँ से जितनी भी माइनॉरिटीज़ है वो भारत आ सकती है, भारत की नागरिकता ले सकती है। बट सभी राज्यों का जो अपोजिशन पार्टीज़ का ये कहना है, ठीक है अब माइनॉरिटीज़ की बात कर रहे हैं, मतलब उनका कहना, भारत सरकार का ये कहना था कि अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान से अगर हिंदू, सिख, ईसाई, बुद्ध, जैन ये आना चाहे भारत में तो आ सकते हैं, बट मुस्लिम नहीं आ सकते, मुस्लिम को नागरिकता नहीं मिलेगी। अब इस पर जो मुस्लिम कम्युनिटी है या दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो चैलेंज करी कि अगर नागरिकता आप दे रहे हो तो ठीक है, आप सभी जो है धर्मों को दीजिए, आप मुस्लिम को क्यों छोड़ रहे हैं? सबसे पहला अपोजिशन ये था। दूसरी पार्टीज़ का अपोजिशन ये भी था कि आप, आपके खुद के देश में इतने ज़्यादा लोग हैं, रिसोर्सेज की कमी हो रही है, डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर पा रहे हैं, तो आप क्यों ये एक नागरिकता कानून ला रहे हैं, यानी कि सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट ला रहे हैं। अब इस पर बहुत सारे राज्यों ने क्या किया, अपोज करने की बात की गई। अब हाल में आया है तमिलनाडु। तमिलनाडु असेंबली में ने भी अभी सेंटर से बोला है कि आप सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट रिपील कीजिए। अब इस पर जब ये तमिलनाडु असेंबली में गए, बीजेपी वाले तो ऐसे ही भाग के चले गए कि हम अटेंड ही नहीं करेंगे इसके। एआईडीएमके है, उसने साथ दिया, अभी ये रिजोल्यूशन चल रहा है। बट मेजर क्वेश्चन क्या आता है कि क्या अगर कोई सेंटर कानून बना दे, क्या सेंटर अगर कोई कानून बना दे तो स्टेट उसको चैलेंज कर सकता है क्या? ठीक है, तो हम बात करेंगे आर्टिकल 131 की। Can state challenge the validity of central laws? Yes, ऐसा पहले भी हो चुका है। जैसे केरला ने सुप्रीम कोर्ट में एक केस फाइल किया था, सीएए अनकॉन्स्टिट्यूशनल है करके पहला, जैसे अभी तमिलनाडु कर रहा है, केरला ऑलरेडी कर चुका है। वैसे ही छत्तीसगढ़ ने भी एनआईए जो नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है ना, उसके बनने पे भी चैलेंज किया था। आप कहोगे एनआईए तो सर अच्छा काम करती है, छत्तीसगढ़ ने क्यों फाइल किया हुआ? मैं कहूँगा बहुत सिंपल है, देखो हर राज्य की एक स्टेट पुलिस होती है, बट 2008 में मुंबई टेरर अटैक हुआ, उसके बाद एनआईए को बना दिया गया था, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी को बना दिया गया था। बट अब एनआईए को ये भी पावर दे दी गई थी कि आप स्टेट पुलिस को भी सुपरवाइज कर सकते हो। तो ये तो हर स्टेट नहीं चाहेगा ना कि आपकी स्टेट पुलिस को सुपरवाइज करे, उसके ऊपर एनआईए काम करेगी, वो नहीं चाहेगा। वो कहेगा फेडरल पुलिस अलग होगी, सेंट्रल पुलिस अलग होगी, राइट। तो सेंट्रल के लिए लगाइए ना, स्टेट में भी कुछ हो रहा है तो एनआईए चले जा रही है। तो छत्तीसगढ़ ने इसका ही अपोज करके कहा कि हमारी जो स्टेट पुलिस है वो उसके ऊपर डोमिनेशन एनआईए का नहीं होगा। तो इस पर संविधान में लिखा हुआ अनुच्छेद यानी कि आर्टिकल 131 को निकाला गया, जिसमें अगर दो राज्यों के बीच में पंगे हो जाते हैं, एक राज्य और सेंटर के बीच में पंगे हो जाते हैं, तो आर्टिकल 131 लाया जाता है। सुप्रीम कोर्ट का एक्सक्लूसिव जुरिडिक्शन है इन डिस्प्यूट्स के मामले में। बाकी अगर मैं बात करूं सेंटर और स्टेट के बीच में डिस्प्यूट हो जाए, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट दोनों आते हैं, बट अगर आर्टिकल 131 अ, होता है तो उसमें एक्सक्लूसिव जुरिडिक्शन रहता है सुप्रीम कोर्ट का। तो आई थिंक आप ये समझ पाए होंगे। देखिए हर एक राज्य ऐसे रो तो नहीं सकता ना कि मेरा मौलिक अधिकार फंडामेंटल राइट ये वॉयलेट हो गया, उस पर नहीं जाता। पर अगर किसी राज्य का लीगल राइट वॉयलेट होता तब आर्टिकल 131 को हम लेके आते हैं। ठीक है, थर्ड न्यूज़ करेंगे, Jharkhand house clears bill for 75% quota for locals.
झारखंड असेंबली आती है, वहाँ के विधायक मिलते हैं और बोलते हैं कि हम पिछहत्तर प्रतिशत आरक्षण जो आ, लोकल्स के लिए रिजर्व कर देंगे प्राइवेट सेक्टर जॉब में, जिनकी मंथली सैलरी अप टू फोर्टी थाउजेंड थी, पहले तीस हज़ार थी, अब चालीस हज़ार कर दी गई है। क्या झारखंड ऐसा करने वाला पहला राज्य है? नहीं, इससे पहले भी आंध्र प्रदेश और हरियाणा ऐसा कानून निकाल चुके हैं जिसमें पिछहत्तर प्रतिशत जो प्राइवेट सेक्टर जॉब हैं आपके ही राज्य में लोकल्स को मिलेगी। हरियाणा में तो बहुत सारे यार, गुड़गांव में बहुत सारे ऐसे प्राइवेट सेक्टर कंपनीज हैं। अब लोकल्स को यहाँ पर जो है रिजर्वेशन या लोकल्स के लिए सीट रिजर्व करने की बात की गई है। पर इसका चलो ठीक है, लोकल्स को इससे एम्प्लॉयमेंट मिलेगा, बट मेजर क्वेश्चन ये आता है क्या इसका नेगेटिव फैक्टर हो सकता है क्या? यस, देखिए बहुत सारे लोकल्स ऐसे हैं, इलिटरेट भी होंगे, तो लोकल सीट रिजर्व करने के चक्कर में हम क्वालिटी जो है उससे हाथ गवा बैठेंगे, राइट। तो झारखंड ने पास तो कर दिया है, बट इसके नेगेटिव इम्पैक्ट भी है कि उस प्राइवेट कंपनी को उतनी क्वालिटी नहीं मिल पाएगी जो एक्चुअल में कोई मेरिट क्लियर करके लाता है या दूसरे स्टेट से होता है। तो झारखंड ने इसका नाम रखा है state employment local candidate in private sector bill 2021। पहले मंथली सैलरी कैप था तीस हज़ार, अब चालीस हज़ार कर दिया गया है। ओके, नेक्स्ट न्यूज़ है लिटरेसी डे सेलिब्रेट किया गया। On the occasion of international literacy day hundred of young girls को वेस्ट बंगाल साउथ 24 परगना डिस्ट्रिक्ट से वेडनेसडे को पार्टिसिपेट करने की बात की। स्टोरी टेलिंग पे आप सुनिए इसको। और ये इवेंट ऑर्गेनाइज किया गया इमाराइट्स एयरलाइंस फाउंडेशन और एनजीओ के द्वारा, I am pact के द्वारा, ठीक है। तो लिटरेसी डे में अभी आप बताइए according to 2011 census of India Bharat की जो नेशनल एवरेज है लिटरेसी का वो कितना है और सबसे ज़्यादा लिटरेसी किस स्टेट में है ये आपको बताना है। क्योंकि अगर UPSC प्रीलिम्स आप करने जा रहे हैं तो 2011 के सेंसस को हर डेटा आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा। ना यहाँ पर बात की गई है take up ring road under Bharatmala project. Karnataka chief minister Basavaraj Bommai ने बोला है कि union minister for road transport highway Nitin Gadkari and urge him to instruct the National Highway Authority to take up the development remaining part of satellite town ring road. ठीक है, यहाँ पर जो बचा हुआ रोड है उसको भी आप बनाइए। बट मेजर मुद्दा यहाँ पर आता है कि भारतमाला प्रोजेक्ट क्या है। भारतमाला प्रोजेक्ट इसमें क्या है, चौंतीस हज़ार आठ सौ kilometre of road to be construction, इतना किलोमीटर की रोड्स बनाई जानी है। साढ़े पाँच लाख पैंतीस हज़ार करोड़ इसमें इन्वेस्ट किए जाएंगे। इसमें क्या है, इंटर कॉरिडोर जो फीडर रूट हैं 6000 किलोमीटर की रोड बनेगी, इकोनॉमिक कॉरिडोर 9000 किलोमीटर की, नेशनल कॉरिडोर इतना, ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे जो नए नई रोड बनेंगी 800 किलोमीटर की, कोस्टल रोड पोर्ट कनेक्टिविटी 2000 किलोमीटर की, मतलब रोड से जो पोर्ट कनेक्ट होते हैं ना, तो एक तरह से भारतमाला प्रोजेक्ट एक तरह से ये है कि यार पूरा रोड इंफ्रास्ट्रक्चर आप क्या करो, डेवलप कर दो, ठीक है। नॉर्थ ईस्ट राज्यों को जोड़ा जाएगा, सात वाटरवे टर्मिनल को जोड़ा जाएगा, ठीक है।
बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, म्यांमार, इस बॉर्डर को तेज किया जाएगा। अभी टोटल ए टोटल ऑफ 322 प्रोजेक्ट जो जिसकी लेंथ बारह हज़ार है, चौंतीस हज़ार बनानी है, बारह हज़ार हम बना चुके हैं, ठीक है। भारतमाला परियोजना is an umbrella programme for highway sector, ministry of road transport and highway के अंदर आता है। फेज़ वन में जो कि 2022 तक चलेगा, पाँच साल तक, इसमें हम पाँच लाख पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए दे रहे हैं, इसमें चौंतीस हज़ार किलोमीटर की रोड बनाई जाएगी। फेज़ टू में अड़तालीस हज़ार किलोमीटर की रोड बनाई जाएगी बाई 2024 तक। नाउ अब बात करते हैं कुछ एडिटोरियल्स की। The nascent reopening of school can be sustain with commitment to safety. क्या आपको इसके नोट्स बनाने हैं? नहीं, मैंने बोला है तीन चार महीने तक जितने भी कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड आएंगे आर्टिकल्स स्कूल ओपन से आएंगे तो उसको आपको नहीं पढ़ना। वही है यार, स्कूल खुलने वाले हैं तमिलनाडु में, पोस्ट रीओपनिंग हो रही है, केरला की बात की जा रही है, बच्चों को भी टीके लगाए जा रहे हैं। अब बात यही है कि सेफ्टी इंश्योर करनी चाहिए, हैंड सैनिटाइज़र यूज़ करना चाहिए, ठीक है। Study of Economist in August showed that eight percent of student in rural area had regular access to online, only thirty percent were not staying hotel. मतलब आठ परसेंट सिर्फ रेगुलर जो ऑनलाइन पढ़ा रहे थे उन्होंने सिर्फ आठ प्रतिशत बच्चों ने ही की, बाकी बच्चे कर ही नहीं पाए। ये तो हम ऑलरेडी डेटा जो है बहुत बार कर भी चुके हैं, राइट। अब बात आती है इस पूरे उसमें वही है कि धीरे धीरे वैक्सीन करनी लगानी चाहिए, तभी स्कूल को जो है ओपन करना चाहिए। Government should end their populist indulgence of unsafe behaviour in public spaces to prevent community level spike that can jeopardize the nascent returning of a school. Kerala high court order वही है कि दोनों वैक्सीन के बीच में चौरासी दिन का गैप होना चाहिए, इंश्योर करना चाहिए और उसी के मुताबिक मॉनिटर करना चाहिए, डेटा कलेक्ट करना चाहिए और अगले लोगों को मैसेज पहुंचना चाहिए कि हाँ आपके चौरासी दिन कंप्लीट हो गए, कोविशील्ड या कोवैक्सीन लगा लीजिए, ठीक है। उससे रिलेटेड यूपी की पॉलिटिक्स से रिलेटेड है, इसको डिस्कस नहीं करेंगे। सबसे बड़ा आर्टिकल है ग्रीन हाइड्रोजन पे, a new ally for zero carbon future. Scientist है बहुत वर्षों से डिस्कवर कर रहे हैं कि एक क्लीन फ्यूल क्या हो सकता है। इनका कहना है कि पॉसिबल जो 830 million ton per annum of carbon dioxide हम रिलीज कर देते हैं। ह्यूमन इंड्यूस्ड ग्लोबल हीटिंग है ये, और करीबन करीबन एक सौ पचानबे ऐसी कंट्री हैं जिनमें क्लाइबल क्लाइमेट वल्नरेबिलिटीज़ अभी आई हुई है, स्पेशली जो एशियन कंट्रीज है उनमें। अपकमिंग कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 26 होने वाली है यूनाइटेड नेशन क्लाइमेट चेंज की, ग्लासगो में नवंबर से एक नवंबर से बारह नवंबर तक 2021 में, ताकि रिएग्जामिन करेंगे कौन सा कैसे हम ग्रीन हाउस गैस को कम कर सकते हैं। तो एक सॉल्यूशन आया है ग्रीन हाइड्रोजन। आज हम जो आंसर राइटिंग करेंगे वो ग्रीन हाइड्रोजन के बेसिस पर ही करेंगे। ग्रीन हाइड्रोजन एक ड्राइविंग सोर्स है इंडस्ट्रीज़ को चलाने का, लाइट, घरों में लाइट लाने का। हाइड्रोजन मोस्ट एबंडेंट एलिमेंट है प्लानिट में, जो रियरली अपने प्योर स्टेट में बहुत मुश्किल से मिलता है। बट लिक्विड हाइड्रोजन जो पाना है वो बहुत ज़्यादा मुश्किल हो पाता है। सबसे पहले हाइड्रोजन को कंप्रेस करो, लिक्विफाई करो, आ, इसको minus two fifty three degree Celsius temperature से भी कम में रखना पड़ता है, तभी वो लिक्विफाइड नाइट्रोजन हाइड्रोजन गैस बनेगी, राइट। अब बट जो मेजर यहाँ पर मुद्दा ये आता है कि ठीक है लिक्विड हाइड्रोजन का यूज़ तो करेंगे, एरोप्लेन्स में भी उसका यूज़ होता है, पर डोमेस्टिकेशन के साथ लिक्विड हाइड्रोजन का क्या हम यूज़ कर सकते हैं? नहीं, क्योंकि बहुत ज़्यादा महंगी होती है। अब हाइड्रोजन बहुत सारे टाइप के होते हैं, black hydrogen, brown hydrogen, blue hydrogen, green hydrogen, but हमें मेजर कॉन्सेप्ट समझना है ग्रीन हाइड्रोजन का। अब इसमें क्या है, रिन्यूएबल पावर से, विंड से, सोलर से, इसका हम वाटर को तोड़ते हैं। अब वाटर का फॉर्मूला क्या होता है, एच टू ओ। हाइड्रोजन और ऑक्सीजन टूट जाते हैं, हमें यूज़ करना है इसी हाइड्रोजन का। जब भी हम ये यूज़ करेंगे तो एक भी पॉल्यूशन नहीं होगा, राइट। तो इसी का यूज़ करते हैं इलेक्ट्रोलाइसिस के, आ, पानी को तोड़ के हाइड्रोजन एक्सट्रैक्ट करने से। अब इससे क्या होगा, नेट जीरो इमिशन हम अचीव कर सकते हैं। पर जो प्रोडक्शन है इसका कि यार पानी को तोड़ो हाइड्रोजन रिसीव करो, बहुत ज़्यादा कॉस्टली होता है, 1.5 पर किलोग्राम इसका यूज़ आएगा। ग्लोबल पॉपुलेशन भी तिरासी मिलियन ह्यूमन, तिरासी मिलियन हर वर्ष जोड़ रहे हैं, राइट। अब ये कह रही है कि एनर्जी डिमांड 25 से 30 परसेंट तक 2040 तक और ज़्यादा बढ़ेगी, तो हम उसी को 2040 तक अगर 30 परसेंट पॉपुलेशन बढ़ रही है तो हम उसी के बेसिस पर अपनी पॉलिसी भी फ्रेम करनी चाहिए। India fourth largest energy consumer है, अब थर्ड बन जाएगा यूरोपियन यूनियन को पीछे छोड़ते हुए। इवन अरेबिया भी फोकस कर रही है सोलर और विंड एनर्जी जनरेशन में, ठीक है। इंडियन रेलवे ने भी अनाउंस किया है first experiment hydrogen fuel cell का, जिससे कि ट्रेन चलेंगी, राइट। तो हाइड्रोजन बहुत ज़्यादा मैटर करता है। हाइड्रोजन किस तरह से क्लाइमेट चेंज को कम कर सकता है, ग्रीन हाउस गैसेस को कम कर सकता है। एच टू हमें पढ़ना है, जीरो एमिशन इससे हम अचीव कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए इस पूरे ओपेड पेज के आर्टिकल में एक स्टोरी समझाई गई है कि 2017 में एक दिल्ली का आदमी था, ऑटिज़्म से उसको अफेक्ट था। देखिए ऑटिज़्म होता क्या है, उस सुन नहीं पाता, लिख नहीं पाता, बहुत देर में समझता है। मैं कहूँगा भाई न्यूज़पेपर तो पढ़ ले मेरा, वो कहेगा नहीं यार, वो कुछ कहेगा ही नहीं। ऑटिज़्म यही होता है कि आपका जो ब्रेन है प्रॉपरली फंक्शन नहीं कर पाता है, राइट।
तो फ्रेजाइल एक्स सिंड्रोम उसमें देखने को मिला, यानी कि एफ एम आर वन एक इम्पोर्टेंट प्रोटीन होता है जो हमारे ब्रेन डेवलपमेंट में मदद करता है, वो उसमें नहीं था, राइट। तो ऑटिज्म उसको हो जाता है, तो फिर आ, लिखना समझना वो बहुत देरी उसको लगती है। बट मेजर क्वेश्चन ये आता है कि जो ये रेयरेस्ट ऑफ रेयर डिजीज़ होती हैं ऑटिज्म वगैरह, तो इसके लिए सरकार क्या कोई इन देखिए इन सेक्शन ऑफ सोसाइटी सबसे ज़्यादा मार्जिनलाइज्ड हैं। मैं कहूँगा ना मार्जिनलाइज्ड जिसके पास हाथ पाँव अच्छे हैं, रिमोट एरिया में भी रहता है, उससे ज़्यादा मार्जिनलाइज ये ऑटिज्म वाले पर्सन है। इनकी तो ना तो शिक्षा हो पाती है ना स्वास्थ्य हो पाता है, मतलब इनको एक सहारा चाहिए होता है हमेशा। जिसके पास हाथ पाँव है उसको सहारा नहीं, वो कहीं पर भी जाके काम कर लेगा, चाहे वो गांव का ही आदमी क्यों ना हो। बट सबसे ज़्यादा जो मार्जिनलाइज्ड पीपल होते हैं वो डिसेबल्ड होते हैं, जो सफ़र करते हैं किसी डिजीज़ से, और एक ऐसी डिजीज़ जिसका कोई इलाज नहीं है, सालों साल भर जब तक आप जीवित हो आप तक वो बीमारी लगी रहेगी। सोचो कितना ज़्यादा वर्स्ट कंडीशन है। बट मेजर क्वेश्चन तो यही आता है ना कि यार ऐसे लोगों के लिए सरकार ने कोई स्कीम लाई है क्या? आप एक स्कीम बता के दिखाओ चलो कमेंट बॉक्स में, ठीक है। और इस पर्टिकुलर सेगमेंट को, जो टॉपिक को फ्रेशर डिटेक्ट नहीं कर पाते हैं कि कौन सा टॉपिक मैटर करता है, तो ये बहुत ज़्यादा मैटर करता है। तो इसके लिए मैंने जितनी भी स्कीम है वो कंपाइल करके आपको मैं दे रहा हूँ, क्योंकि इंटरव्यू पैनलिस्ट आपसे सबसे पहले यही कहता है कि सबसे ज़्यादा मार्जिनलाइज सेक्शन ऑफ सोसाइटी में कौन है, ठीक है। अब आप कहोगे disabled person, cerebral palsy, autism, ठीक है, इसके लिए कौन कौन सी स्कीम चलाई गई हैं। आज मैंने सभी स्कीम यहाँ पर लिस्ट कर दी गई हैं आप लोगों के लिए कि आप कर सकते हैं। जैसे दिशा है, स्कूल रेडीनेस जीरो से दस साल के बच्चों के लिए जिनको डिसेबिलिटी है, मतलब जिनको खासकर ऑटिज्म है, सेरिब्रल पाल्सी है, मेंटल रिटार्डेशन है, मल्टीपल डिसेबिलिटीज़ है, उनको दिशा स्कीम के अंतर्गत पढ़ाया जाएगा। देखो कितने इंपॉर्टेंट है। बढ़ते कदम है, ठीक है, घरौंदा है, aims to provide assured home and minimum quality of care services. घर कभी-कभी ऑटिज्म वाले बच्चों को जो पेरेंट्स हैं वो निकाल देते हैं या उनको भगा देते हैं, तो घरौंदा उनका है। निरामया है, संभाव है, सहयोगी है, ज्ञान प्रवाह है, प्रेरणा है, समर्थ है, समर्थ जो ऑर्फन है, एबेंडेंट है, family in crisis also for person with disability, विकास है, ठीक है। पर इशू क्या कह रहा था, हेल्थ, एजुकेशन, डिस्क्रिमिनेशन, एक्सक्लूजन, ये सब चीज़ें होती हैं। इसके लिए वे फॉरवर्ड क्या है, प्रिवेंशन, अवेयरनेस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, शिक्षा, employment, better measurement, policy intervention करना हम इसमें चाहिए। दूसरे article the invasion of Afghanistan was, एक जर्नलिस्ट हैं, इन्वेस्टिगेटिंग जर्नलिस्ट हैं, उनका इंटरव्यू छपा है, इसको पढ़ सकते हैं। इनका मानना है कि जो तालिबान को हटाने की बात की गई थी यूएस में, ये फ्रॉड है। बट ये ऐसी थ्योरीज जो हैं बहुत सारी आती रहती हैं, UPSC से कोई इसका लेना देना है क्या? बिल्कुल भी नहीं।
उड़ीसा की रिजर्वेशन जो हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। बट जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सीज फायर, एनएससीएन के साथ जो है सीज फायर की बात की गई है। अब ये क्या है इसको मैं डिस्कस करूंगा आपसे। यूनियन गवर्नमेंट ने वेडनेसडे को कहा है कि एक साल तक हम सीज फायर करेंगे और ना ही आपका जो एनएससीएन ग्रुप है वो गोलियां चलाएगा, ना ही हमारे जो आर्मी ऑफिसर हैं वो गोलियां चलाएंगे। तो कहीं ना कहीं डेवलपमेंट के पाथ में ये एक अच्छा स्टेप है। बट एक्चुअल में आप कहोगे ये निक्की ग्रुप या नागा पीस प्रोसेस है क्या, क्यों सीज फायर वॉल्यूशन भारत के अंदर ही ये करवाने की बात कर रहे हैं। नागा क्राइसिस आपको जानने से पहले नागास के बारे में जानना होगा। नागाज एक सिंगल ट्राइब नहीं है, यह बहुत सारी ट्राइब से मिलके बनी है। नागाज इंडो मंगोलॉइड फैमिली से बिलोंग करती है। नागाज कहते हैं हमारा जो कल्चर है बहुत ज़्यादा यूनिक है। नागाज में 19 ट्राइब मिलके ये अपने को नागाज कहते हैं। आओ, जंगामी, चंग्स, ठीक है, लोथस, मओज, मिक्रीस। नागा का इशू क्या है, की डिमांड क्या है नागा लोगों की कि हमें ग्रेटर नागालिम चाहिए, मतलब एक अलग से स्टेट कंट्री चाहिए मैं कहूँगा, जिसमें वो खुद की बाउंड्रीज बनाएंगे। और सिर्फ ऐसा नहीं कि नॉर्थ ईस्ट का एक ही राज्य नागालैंड है, उसके साथ साथ अरुणाचल प्रदेश, जितने भी ट्राइब्स अलग अलग जगह में रहती है वो चाहते हैं कि सभी राज्यों का कुछ कुछ हिस्सा हमें मिलके एक हम अपना अलग देश बनाएं, जिसमें अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, आसाम, म्यांमार ये सब है। डिमांड में उनका अलग संविधान की बात करते हैं वो नागा येजाबू, और अलग ये चाहते हैं कि हमारा झंडा हो। हिस्ट्री बहुत सिंपल थी। 1826 तक जब ब्रिटिश ने एनेक्स किया, नागाज हिल डिस्ट्रिक्ट बना दिया गया। उसके बाद जब धीरे धीरे आज़ादी की बात की गई तो वहाँ एक ग्रुप उमड़ने लगा था कि हमें क्या चाहिए, आज़ादी चाहिए, किससे, जो हमारी ट्राइब से है, राइट। तो 1946 में एजेड फीजो ने नागा नेशनल काउंसिल बनाई, जिसने नागा इंडिपेंडेंस 14 अगस्त 1947 को डिक्लेयर कर दिया। मतलब ये ग्रुप ऑफ सोसाइटी ऐसी है जो अलग से देश बनाना चाहती है और इन्होंने हथियार उठा लिए, ठीक है। मतलब ये पहले पॉलिटिकल ग्रुप था, बाद में उन्होंने हथियार भी उठा लिए। जो अभी मैं बात कर रहा हूँ ना न्यूज़पेपर में एनएससीएन, इसको जानने की जितनी ज़रूरत नहीं है। एनएससीएन वही है, दो ग्रुप है मान के चलो, 100 लोगों का एक ग्रुप है, 100 लोगों का एक ग्रुप है, अलग अलग डिमांड ये कर रहे हैं। अब यही चाहते हैं, अब इन्होंने हथियार भी उठाए तो सिविलियंस को भी मारते हैं। पीस इनिशिएटिव क्या इससे पहले नहीं चले? चले। 1975 में शिलोंग अकॉर्ड, 1997 में भी सीज फायर एग्रीमेंट की बात की, फ्रेमवर्क एग्रीमेंट 2015 में। तो इसका एक सॉल्यूशन क्या होगा कि यार उनको अलग से देश तो नहीं देंगे, सिंपल सी बात है, राज्य तो हम नहीं देंगे, ऑटोनोमस नागा टेरिटोरियल काउंसिल दे सकते हैं अरुणाचल और मणिपुर में, ताकि आप अपने बेसिस पे उस एरिया को गवर्न कर सकते हैं। हम AFSPA arm force special power act को रिमूव कर सकते हैं, ताकि जो आर्मी ऑफिसर अफसा के अकॉर्डिंग किसी को भी मार सकते हैं जिसके हाथ में हथियार हो, स्पेशल स्टेटस भी उनको दिया जा सकता है। नाउ देखिए इस बार क्या हो रहा है, सुप्रीम कोर्ट के जो कॉलेजियम ने अप्रूव किया है बार अलग अलग जजेस का परमानेंट जजेस बनने में सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम सिस्टम जो कि chief justice of India N V Ramana ji ने अप्रूव किया है, 10 अलग एडिशनल जजेस का नाम Of the Karnataka High Court and two from the Kerala High Court for appointment as permanent जजेस ऑफ these courts. इनको परमानेंट जज बनाने की बात की गई है। अब धीरे धीरे अब मैंने कहा वैकेंसी है, सरकार डिले करते रह रही थी, तो इसके लिए एक ही सिस्टम होता है कॉलेजियम सिस्टम, जो जजेस को अपॉइंट करता है, ठीक है। उसके लिए ऐसा कोई वो नहीं होता कि इनको अपॉइंट करने के लिए कोई अलग ही सिर्फ सिग्नेचर चाहिए होंगे पीएम के, ऐसा नहीं होता। कॉलेजियम सिस्टम में पांच जजेस का एक ग्रुप होता है जिसमें एक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होंगे, चार जज होंगे। अब इनके ही कहने पर यही नाम देते हैं सरकार को और उसी के बेसिस पर सरकार अपॉइंट करती है। चाहे जजेस का अपॉइंट है, लॉयर से जज बनाना हो, जज से जज को एक हाई कोर्ट से दूसरे कोर्ट में भेजना हो, तो ये सब कॉलेजियम सिस्टम ही करता है। मैंने कहा पांच जजेस का ये होता है ग्रुप होता है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होंगे, नाम रिकमेंडेशन करेंगे, सरकार उसको फिर अपॉइंट करेगी। बट पहली बार अगर रिकमेंडेशन देगी तो सरकार माने ये ज़रूरी नहीं है, बट कॉलेजियम सिस्टम की रिकमेंडेशन बाइंडिंग होगी अगर वो दूसरी बार जो है आ, नाम दे देते हैं तो, नाम सजेस्ट करते हैं तो, ठीक है। भवानीपुर में देखिए ममता बनर्जी अभी कैंपेन चला रही हैं, देखते हैं क्या होता है, जीतती हैं तो या हारती हैं तो इसके बारे में बहुत बार डिस्कस करा है। हारती हैं तो सीएम पद चले जाएगा, जीतती हैं तो सीएम पद रहेगा। अभी अभी एमपी एमएलए हैं भी नहीं, फिर भी सीएम बनी हुई है। आर्टिकल बताइए कौन सा है, ठीक है, ये हम बहुत बार डिस्कस भी कर चुके हैं। पर जब इनका रिजल्ट आएगा ना, आई थिंक सितंबर अक्टूबर में, सितंबर में इनके चुनाव होंगे दो, आ, उसी में रिजल्ट जब भी आएगा तब हम डिस्कस करेंगे। और बाईपोल एक और चीज़ बता दूं, बाईपोल मतलब क्या होता है, अगर किसी कॉन्स्टिट्यूएंसी में किसी आ, जो पार्टिसिपेंट है, जो कंटेस्टेंट है, उसकी डेथ हो जाती है या वो नहीं लड़ता है तो वो सीट वैकेंट हो जाती है। तो वैकेंट सीट के लिए जो इलेक्शन होते हैं उसे बाईपोल कहते हैं। आसाम सरकार कह रही है कि इलेक्ट्रिकल व्हीकल पॉलिसी में 2030 तक हम जो फॉसिल्स फ्यूल्स से चलने वाली गाड़ी है उसको कम करेंगे, सरकारी जितने भी व्हीकल हैं उनको इलेक्ट्रिक व्हीकल में कन्वर्ट करेंगे। मैं कहूँगा ये एक अच्छा इनिशिएटिव है। भारत और ऑस्ट्रेलिया में टू प्लस टू मीटिंग, आपसे UPSC प्रीलिम्स ये पूछती है टू प्लस टू मीटिंग में कौन कौन से मिनिस्टर इंक्लूड होते हैं अगर दे, दो देशों की हो रही है, तो याद रखना फॉरेन मिनिस्टर और डिफेंस मिनिस्टर, ये ये चीज़ याद रख लेना आप लोग, फॉरेन मिनिस्टर और डिफेंस मिनिस्टर मिलते हैं, मतलब भारत के भी मिलेंगे और जो है ऑस्ट्रेलिया के भी मिलेंगे। उन्होंने फ्री ट्रेड एग्रीमेंट पे बात किया, cyber security, climate change, critical technology, supply chain पे बात की। वर्ल्ड लेवल के बारे में बात करते हैं, सैंक्शंस लगा सकते हैं ऐसा बोला गया है यूएस के द्वारा। अगर तालिबान क्या करता है, अधिकारों को इंश्योर नहीं करता है, ह्यूमन राइट वायलेशन कर रहा है, तो उस पर सैंक्शंस लगाए जाएंगे, और दूसरे टेररिस्ट को पनाह दिया जाएगा तो फिर उसमें भी सैंक्शंस लगाए जाएंगे। अभी जो तालिबान के नए लीडर हैं वो जो उन्नीस सौ निन्यानबे से 2001 में तालिबान ने कब्जा किया था ना, तो वही लोग अभी भी ऑलमोस्ट सीनियर पोजीशन में हैं, जैसे हक्कानी है, राइट। और दूसरे जो लीडर हैं, तो न्यू गवर्नमेंट है तालिबान पर ओल्ड रेजिम यहाँ पर देखने को मिल रही है। अब देखते हैं इंडिया के फेवर में क्या है, धीरे धीरे इस चीज़ की हम डिस्कस करते रहेंगे जब तक ये आर्टिकल आता रहेगा। एट द एंड सरकार ने दस हज़ार छः सौ तिरासी करोड़ रुपए क्लियर किए हैं टेक्सटाइल के लिए कि आप क्या करो, आप इंडस्ट्री खोलो, हम कुछ पैसा हम देंगे, आप बस डेवलपमेंट करो पी एल आई प्लान के अंदर। अब ये होता क्या है, production linked scheme for the textile sector with a view to helping Indian regain its dominant status in global textile trade. अब हम बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट करते हैं यार टेक्सटाइल को, बट पेंडेमिक आया, बट अभी सरकार क्या कह रही है, हम आपको पैसा देंगे, जो इंडस्ट्री ठप पड़ी है आप बस प्रोडक्शन स्टार्ट कीजिए। तो लास्ट है प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम क्या है, गवर्नमेंट क्या कर रही है, आठ मेजर डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग में और ज़्यादा इस स्कीम को बढ़ा रही है। ये बहुत सिंपल है, अगर मैन्युफैक्चर गुड्स बनाएगा तो सरकार भी कुछ पैसा देगी कि हाँ ठीक है आप इंसेंटिव दे रही है। This scheme will give cash incentive, मतलब कुछ पैसे देगी for five to seven year, पाँच से साल साल तक। All the sunrise and important sector are propose to be covered in this. Sunrise sector कौन से होते हैं जिनकी आगे आने में बहुत ज़्यादा बूस्ट हो, जैसे सोलर पावर, जो सोलर पैनल है ना, सब चाहेंगे कि वो, तो ऐसे सेक्टर सनराइज इंडस्ट्री वाले सेक्टर होते हैं। फूड प्रोसेसिंग हो गया, सोलर पीवी मैन्युफैक्चरिंग हो गया, ठीक है, तो इनको बढ़ाने की बात की गई है। अब स्कीम से फ़ायदा क्या हो गया, भारत की जीडीपी में फ़ायदा होगा, मोबाइल फ़ोन, इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट ये हम यहाँ पर भी बना पाएंगे, तो ये फ़ायदा। अभी टेक्सटाइल के लिए दस हज़ार करोड़ रुपए यहाँ पर दिए गए सरकार के द्वारा। नाउ सर पेड ग्रुप में आंसर राइटिंग एवोल्यूशन और गाइडेंस प्रोवाइड होगा क्या और कितने टाइम तक वैलिड होगा? एक साल तक हो रहा, होता है और पेड ग्रुप के आंसर राइटिंग आप उसमें देख सकते हैं। डेली मैं यूट्यूब पर अपलोड भी करता हूँ। सर हिंदी मीडियम के लिए कौन सा न्यूज़पेपर पढ़ना चाहिए? हिंदी मीडियम के लिए यार आप क्या करें, रीजनल न्यूज़पेपर पढ़ सकते हैं, बट उसमें इंटरनेशनल और नेशनल की खबरें ज़्यादा पढ़ें। सर एक क्वेश्चन है, एन सी ई आर टी economics में नेशनल इनकम में एक डाउट है, टॉपिक समझ नहीं आ रहा, स्टॉक और फ्लो, चलो मैं इसको करवाऊंगा। Charger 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 charger. चलिए आज का जो एंड कोड रखते हैं वो रखते हैं बिस्लेरी, ठीक है। आज की इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day.